हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने चैनल में जिसका नाम है cricketexpert। तो अभी हम बात करने वाले हैं ECS T10 Dresden में होने वाले आज के फाइनल मुकाबले की। यहाँ पर मैं आपको बता दूं BSV और BSCR के बीच में मैच होने वाला है। दोनों ही टीम्स की परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया रही है। BSCR अगर आप देखो तो एक मैच अभी अपना खेल रही है, BSV अपने तीन मैचेस खेले हैं आज, तीनों के तीनों मैचेस जीते हैं। बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही है BSV की। और अभी जो मैं आपको वीडियो बना रहा हूँ ये बहुत एक मतलब शॉर्ट वीडियो है आपके लिए कि आपको समझ आए आपको कौन-कौन सी टीम बनानी है, कौन-कौन सी नहीं, कौन-कौन से प्लेयर रखने हैं, कौन-कौन से आपके डिफरेंशियल पिक्स हैं, वो सारी की सारी डिटेल है मैं आपको बता दूंगा। दोनों टीम्स की पिछली परफॉर्मेंस के ऊपर हम बात कर लेंगे। आपको अपडेटेड टीम Telegram Channel पर मिल जाएगी। Telegram Channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको जुड़ना है। अपडेटेड टीम अगर आपको लेनी है टॉस के बाद तो वो आपको telegram पर ही मिलेगी। अभी जो हम यहाँ पर टीम की बात डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर अगर मैं BSVB की बात करूँ तो तीन मैचेस इसने खेले, तीनों के तीनों मैचेस जीते हैं। पिछला मैच इनका RCD के खिलाफ था, जिस टीम ने एक भी मैच नहीं हारा था अभी तक, वो उस टीम को भी हरा कर आई है। बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही। जी लोहिया मैंने क्यों रखे थे कप्तान अपनी पहली टीम में, मेन बात यही थी कि आपको बॉलिंग प्लस बैटिंग दोनों करवा के दे सकते हो। और आप देख सकते हो पिछले मैच में इसने ओपन करा है, तो इसी वजह से जो है मैंने जी लोहिया को अपने पहले मैच में जो, अ, कप्तान रखा हुआ था। पर वही वाली बात है, पहले मैच में इसे ना, अ, मतलब बॉलिंग तो करवाई गई पर बैटिंग नहीं करवाई गई। उसके बाद अगर मैं बात करूं सनीश गोयल आपके पास है एक विकेट, एक विकेट और सोलह रन। फिर उसके बाद फजल खान दो विकेट, दो विकेट और बाईस रन। फिर उसके बाद रोहित सिंह हमारे पास है पंद्रह रन चौबीस रन के साथ एक विकेट और फोर्टी नाइन रन। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये अगर इनका बस चले तो भैया हर एक प्लेयर को एक एक ओवर दे दें। ग्यारह प्लेयर्स इनके पास हैं, ग्यारह प्ले ग्यारह ओवर आपको करते हुए एक एक प्लेयर्स दिख जाएंगे, क्योंकि इनकी अभी तक यही स्ट्रेटेजी रही है। एन यसीर दो उन्नीस रन, उनतीस रन, चौदह रन और एक रन। फिर उसके बाद विजय हमारे पास है पच्चीस रन और ग्यारह रन। उसके बाद हमारे पास जो है हितेश ठाकुर दो विकेट और एक विकेट। उसके बाद विर्क हमारे पास है दस रन के साथ एक विकेट, पाँच रन के साथ दो विकेट पिछले मैच में। कुमार सौंदर, अ, शरद्या खेले और उसके बाद नितिन दास खेले। नितिन दास ने विकेट भी चटकाई। पिछले मैच की विकेट्स की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर रोहित सिंह ने दो विकेट चटकाई और एक मेडन करवाया। उसके बाद विर्क हमारे पास है एक विकेट इसने चटकाई, नितिन दास ने एक विकेट चटकाई, जी लोहिया ने एक विकेट चटकाई। फिर उसके बाद अगर आप बात करो फजल खान ने एक विकेट चटकाई। यहाँ पर अगर आप देखो कुमार शरद्या ने एक विकेट चटकाई। उसके बाद हितेश ठाकुर ने एक विकेट चटकाई। बॉलर्स देख लो आप इस, इनने कितने ट्राई करे हैं, सिर्फ दो ऐसे बॉलर जिन्होंने दो दो ओवर कंप्लीट करवाए, नहीं तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बॉलर, ग्यारह प्लेयर्स खेल रहे हैं, उसमें से एक विकेट कीपर, दस आपके पास बचे, दस में से आठ तो बॉलिंग ही कर रहे हैं। तो ये आप देख सकते हो भैया इनका बस चले ना तो ये सारे के सारे प्लेयर्स, और इससे पिछले मैच में भी इनने ऐसा ही कुछ करा था। तो यहाँ पर ज़्यादा प्लेयर्स नहीं है जो आपको दो दो ओवर करवाते हुए दिखेंगे। तो यही है कि भैया ग्रैंड लीग खेलो इस मैच में या स्मॉल ग्रैंड लीग खेलो। स्मॉल लीग में ये है कि अगर सामने वाले प्लेयर्स ने, मतलब जो सामने वाली टीम लेकर आ रहा है, अगर उसके प्लेयर ने दो ओवर करवा दिए और ये दो ओवर में, मतलब पहले ओवर में एक विकेट ले गया, दूसरे ओवर में एक विकेट ले गया, तो भैया हमारे लिए डिसएडवांटेज है, क्योंकि अगर हमारे प्लेयर ने एक ओवर करवाया और एक ओवर में एक विकेट ले गया तो उसे दूसरा ओवर मिला ही नहीं, तो वो दूसरी विकेट या मतलब कुछ भी और बढ़िया कैसे कर पाएगा, तो वो वाली बात है। यहाँ पर BSVB की अगर आप बात करो तो यहाँ पर पूरे के पूरे स्टैट देख सकते हो हर एक प्लेयर के जितने मुझे मिलते। रोहित सिंह के stats आपको कहीं पर भी नहीं मिलेंगे, पर ये बढ़िया प्लेयर है। कुमार शरद्या की अगर मैं बात करूँ तो ये इस इस नाम का प्लेयर था ही नहीं कहीं पर भी, मतलब कहीं पर भी की बात कर रहा हूँ मैं, किसी भी क्लब में। फिर उसके बाद अगर मैं BSCR की बात करूँ, एक ऐसी टीम जिसने अभी तक चारों के चारों मैच जीते हैं, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। एस अहमद आपके पास है तेरह रन, नौ रन, तैंतीस रन और उन्नीस रन। फिर उसके बाद जे लाकवामैन हमारे पास है नौ रन, एक रन और जीरो रन। फिर उसके बाद इमरान चौधरी एक रन, दस और दस रन। उसके बाद सजीत लिखवत हमारे पास है दो विकेट, तेरह रन के साथ एक विकेट, तीन रन, तीन विकेट और यहाँ पर जो है बाईस रन। उसके बाद एन मुझे डैडी हमारे पास है थर्टी नाइन रन के साथ दो विकेट, छब्बीस रन और जीरो रन। जी गिल चार रन और बीस रन। फिर उसके बाद एस सैफ़ी तीन रन और एक विकेट और सोलह रन। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो हमारे पास मुस्तफ़ा एक रन इसने बनाया। उसके बाद असद नकवी की अगर मैं बात करूँ तीन रन इसने बनाए हैं। जे इकबाल तीन विकेट, तीन विकेट और फिर दो विकेट, लगातार विकेट आपको चटकाता हुआ दे रहा है। शाहब आपके पास हैं एक विकेट और दो विकेट इसने चटकाई हैं। यहाँ पर आप बॉलिंग डिपार्टमेंट की अगर आप बात करो तो पिछले दो मैचेस की अगर आप बात करो यही पांच प्लेयर्स हैं आपको जो ज़्यादातर बॉलिंग करवाते हुए दिखेंगे। और ये पांच आप यहाँ से तो कवर कर लो, क्योंकि सामने वाली टीम में से आप बॉलर्स नहीं कवर कर पाओगे। या तो ये मान के चलो कि भैया सामने वाली टीम में ये है कि जैसे रोहित सिंह आपको bowling plus batting, W Virk आपको बॉलिंग प्लस बैटिंग, जी लोहिया आपको बॉलिंग प्लस बैटिंग करके दे देगा। फिर उसके बाद फैज़ल खान आपके पास एक ऐसा प्लेयर जो आपको बॉलिंग प्लस बैटिंग करके दे देगा। ये चार प्लेयर तो मैंने ऐसे ही बता दिए, फिर एक आधा बॉलर आप रख सकते हो। नीचे अगर आप देखना चाहो तो सारे के सारे स्टैट देख सकते हो BSCR के। यहाँ पर आप देखो तो भैया सारे के सारे हर एक प्लेयर के इन डेप्थ stats मैं आपके लिए लेकर आया था, वो सारे के सारे stats यहाँ पर हैं। मतलब सारे प्लेयर्स के नहीं मिले थे, जितने भी के भी थे वो सारे के सारे आपके पास हैं। अभी जो हम यहाँ पर टीम की बात डिस्कस कर लेते हैं। टीम की बात डिस्कस करने से पहले जिन भाई ने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा वो Telegram Channel ज्वाइन कर लो। Telegram Channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फाइनल अपडेट आपको वहीं पर मिलेगा। और अभी तक वीडियो लाइक नहीं करी और चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, दोनों काम कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, एस अहमद आपके पास है, एम मोहम्मद आपके पास है। एम मोहम्मद BSR का जो अगर मैं बात करूँ तो ये एक मैच में आया था, मतलब बीच में जो ड्रीम टीम में आया था। यहाँ पर अगर आप देखो तो यहाँ पर की मैं बात कर रहा हूँ, वैसे पच्चीस रन इसने बनाए थे, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस इसकी रही थी उस मैच में। उसके बाद जेड हैदर आपके पास है, ये प्लेयर, इस प्लेयर की बैटिंग नहीं आ रही है। जेल एक्वामैन आपके पास है, इस प्लेयर की भी इतनी बैटिंग नहीं आ रही है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ हमारे पास Saif Khan, H Thakur, S Shaifi अगर आप ट्राई करना चाहो, आई चौधरी, ये दोनों प्लेयर मेरे लिए ज़्यादा बढ़िया नहीं है। मेरे लिए एम नेगी ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि बहुत बढ़िया प्लेयर है अपनी टीम का और बहुत बढ़िया आपको करके दे सकता है। उसके बाद वी लक्ष्मणन अगर आप ट्राई करना चाहो, ये प्लेयर आपके लिए बहुत बढ़िया है। एस चिनापू की अगर मैं बात करूँ तो ये प्लेयर आपको बॉलिंग करवा के देगा, बैटिंग के तो इसके चांसेस ही नहीं है, तो ये प्लेयर आप ट्राई कर सकते हो। पर वही है, मैं जो ये कह रहा हूँ डिफरेंशियल पिक्स हैं, जो मैं आपके लिए टीम लेकर आऊँ वो यही टीम है। एस लेक्वामैन आपके पास है, आर सिंह है, फिर उसके बाद मुझे रेडी है, डब्ल्यू विर्क हैं। यहाँ पर एक एस गोयल का ऑप्शन आपके पास बहुत बढ़िया है, अगर आप ट्राई करना चाहो। एन यसीर अगर आप देखो तो पिछले मैच में इसने परफॉर्मेंस दी है, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दी है, एक विकेट लेकर गया। जी लोहिया की अगर मैं बात करूँ, एक विकेट प्लस साथ में एक ग्यारह रन ओपन करा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितनी बढ़िया इसकी परफॉर्मेंस रही और इस मतलब इसकी सिलेक्शन अभी भी बहुत कम है, तो ये आप जो है ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में अपनी। फिर उसके बाद जे इकबाल, डब्ल्यू मोहम्मद, एस शहाब, यहाँ पर नितिन दास ने पिछले मैच में ओवर्स करवाया और नीचे आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ चार ऑप्शन है और हो सकता है उसमें नितिन दास खेले ही ना ये वाला मैच, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं क्योंकि इनके पास बहुत ज़्यादा प्लेयर्स हैं जो बॉलिंग भी करवा सकते हैं, बैटिंग भी कर सकते हैं। तो बी एस वी वी की अगर मैं बात करूँ तो इनके पास कोई कमी नहीं है बॉलर्स की भी और बैट्समैन की भी, तो इसीलिए इनकी परफॉर्मेंस इतनी बढ़िया है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कप्तान वाइस कप्तान की, तो यहाँ पर अगर आप देखो हमारे पास जो कप्तान का ऑप्शन है वो आर सिंह है, वाइस कप्तान जो है यहाँ पर एस लिखवत हैं, दोनों के दोनों प्लेयर्स ही बहुत बढ़िया हैं। एंड मुजा डैडी आप ट्राई कर सकते हो, उसके बाद डब्ल्यू विर्क आप ट्राई कर सकते हो, ये भी प्लेयर आपके लिए बहुत बढ़िया है, वाइस कप्तान हो सकता है। मतलब स्टार्टिंग में जो इससे पिछली टीम में मैंने जो वाइस कप्तान इसे या कप्तान भी जो रखा था वो इसीलिए रखा था क्योंकि इसने उससे पिछले मैच में ओपन करा था, तो इससे कप्तान रखना बहुत ज़रूरी था और इसने दो ओवर भी कंप्लीट करवाए थे उस पिछले मैच में, तो इसीलिए मतलब भैया हमारा कुछ रह ना जाए। पर अब यह है कि रोहित सिंह करवा गया और रोहित सिंह रन्स बना गया, तो वैसे वो हमारा वाइस कप्तान था, आपको कप्तान वाइस कप्तान ही स्विच करना था, अगर वो कर लिया होगा तो आप आराम से सिंगल हैंडेडली जीत गए होंगे, क्योंकि करण सिंह को एक ऐसा प्लेयर जिसकी मतलब किसी ने भी नहीं सोचा था कि वो इतना बढ़िया कर जाएगा और वो हमारी टीम में था, उसकी परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया रही। तो यहाँ पर आपको सारी की सारी डिटेल दे चुका हूँ। टीम प्रीव्यू अगर आप देखना चाहिए, यहाँ पर आपके पास टीम प्रीव्यू है। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।